भारत माता की भारत माता की भारत माता की महराष्ट के गवणर सीपी राधा कृष्णन जी अमारे लोग प्रियम मुख्यमंत्री श्री एकनाथ सुन्दे जी केंद्रिय केमिनेट में मेरे सहयोगी श्री राजीव रंजन सीजी सर्वारन सोनवाल जी महराष्ट के उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडण विजजी अजित दादा पवार जी केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे अन्य सहयोगी गण महराष्ट सरकार के मंत्री अन्य महानुभाव और मेरे प्यारे भाईयो एवं बहनो आज संत सेनाजी महराज आँची पुन्यती थी मित्याना नमन करतो माजा सर्व लाड़क्या बहिणी आणी लाड़क्या भावन्ना तुम्चा या सेवकाचा नमस्कार साथियों आज इस कारक्यम की चर्चा करने से पहले मैं अपने रदय के भावों को व्यक्त करना चाहता जब 2013 में भारतिय जनता पार्टी ने मुझे प्रधान मंत्री पत के उमीदवार के रुप में निश्चित किया तो मैंने सबसे पहला काम किया था राइगर के कीले पर जा करके छत्रपती सिवाजी महराज की समाधी के सामने बैठ करके प्रार्थना की थी एक भक्त अपने आराज्य देव को जिस प्रकार से प्रार्थना करता है उसे भक्ती भाव से आशिरवाद ले करके मैंने राश्ट्र सेवा की एक नई आत्रा का आरंब किया था पिछले दिनों सिंदू दूर्ग में जो हुआ मेरे लिए मेरे सभी साथियों के लिए छत्रपती सिवाजी महराज ये सिर्म नाम नहीं है हमारे लिए छत्रपती सिवाजी महराज ये सरफ राजा महराज आराज पुरूस मात्र नहीं है हमारे लिए छत्रपती सिवाजी महराज आराज्य देव है और मैं आज सर जुका करके मेरे आराज्य देव छत्रपती सिवाजी महराज की उनके चरणों में मस्तख रखके माफी मांगता हूं हमारे संस्कार अलग है हम वो लोग नहीं है जो आए दिन भारत मा के महान सपूत इसी धर्ती के लाग वीर सावर करको अनाप सनाप गालिया देते रहते हैं अप्मानित करते रहते हैं देश भक्तों की भावनाओं को कुचलते हैं उसके बावजुद भी वीर सावर करको गालिया देने के बावजुद भी माफी मांगने को जो तयार नहीं है अधालतों में जाकरके लड़ाई लेटने को तयार है इतने बड़े महान सपूत का अपमान करके जिनको पस्चा ताप नहीं होता है महाराश्चा की जनता उनके संसकार को अब जान ले और यह हमारे संसकार है कि धर्ती पर आते ही आज मैंने पहला काम मेरे आराध्य देव छत्रपती सिवाजी महराज मैं उनके चरणों में सर जुका करके छमा मांगने का कर रहा हूँ और इतना ही नहीं जो जो लोग छत्रपती सिवाजी महराज को अपने आराध्य देव मानते है उनके दिल को जो गहरी चोट पहंची है